एक सेकेंड रिकॉर्डिंग और फिर हम आज के इस परिचर्चा में आप सभी का हार्देख अभी नंदन है कि कैई सारे कॉलेजिस डिपार्टमेंट्स आज इस विशे पे चर्चा करने के लिए इतत्रित हैं जिसका महत्तो भारतिय संस्पिती में सभ्यता में धार्मिक इस बहुत अधिक है और बहुत अधिक इस विशे पे समय समय पे चर्चा होती रही है लेकिन फिर भी उस शिव्ट के विविद्गिन स्वरूपों को हम कितना जानते हैं कितना समझ पाते हैं या अभी तक हमारे पास जो पूरी जाई कि नाम पर उपलब्धी आई है वो कहा साल ठक और कहां तक हमारे लिए उपयोगी रही है इस बात को आज हम दुबारा से समझने का प्रयास करेंगे विशे आप लोगों के सामने है डिकोडिंग शिवा एलिमेंट समाने रूप से जिस शिवकत्व के उपर आप चर्चा करते रहे हैं या सुनते रहे हैं वो कभी काश्मीर शाइव दर्शन के इसाब से कभी दाक्षनात्य दृष्टी से और कभी हम लोग जो है वो तन्मे मनाश्मानाश्टी वैदिक दृष्टी से हम इन विश्यों को सु अच्छा नहीं कभी की जिनके उपर की जानी चाहिए थी और अलगलग दृष्टियों से उस शिवको हम कैसे समझें और उस समझ से हमारे अपने भीतर के अनुभव कैसे बनते हैं दृष्टी क्या बनती है उस विश्य को हम समझने का आज यह प्रयास कर रहे हैं और उसके लिए हमने आज विशिष्ट विद्वान प्रोफेसर डॉक्टर रमाकांत अंगेरश जी जो कि प्रोफेसर पॉर्मर्ट प्रोफेसर और कालिदास चेर एंड हैड़ डेपार्टमेंट अफ संस्वित पंजाब निवस्टी चंदिगर्ड रहे हैं उनको हमने विशेश रहेगा उसके बाद खुली चर्चा रहेगी आप लोग अपने प्रश्ण अपनी जिग्यास आएं अपने अद्रिश्टी कौन हमारे साथ सांचा कर सकते हैं और उसके बाद धन्यवाद ग्यापन के साथ इस चर्चा को हम उनता प्रदान करेंगे जैसा कि जब इस विशे के लिए आमंत्रन दिया गया था तो उसमें यही विशे के बारे में प्रश्ण रखा गया था कि इसी शिव को कभी आप नटराज के नाम से जानते हैं अर्दनारी इश्वर पंच कृत्य कारी यह आप सब स्प्रीम पे देख सकते हैं और आशा है आ इतने सारे नामों के साथ इतने विशेशनों के साथ इतने विभिन आयामों के साथ उस शिवतत्यों को हम क्या समझें और कैसे समझें थोड़ा सा विशे को और आगे बढ़ाते हुए और फिर उसके बाद हम चर्चा करेंगे इस विशे पे जब भी शिव का नाम आता है तो सीधे सीधे आपको दिखाई देता है कि कभी वो वैदिक शिव के रूप में आपको दिखाई देता है पौरानिक शिव का अपना एक दृष्टी कौन है वैदिक शिव में आप तन्मे मना शिव संकल्प से लेकर के रुब्रों के रूप में देखते हैं पौरानिक शिव में आप कुमार संभवम और उस तरह के किरात आर्जुनियम आधी कई द्रिष्टियों से शिव का वो रूप भी आप देखते हैं दाश्मिक शिव जो है वो आप काश्मीर शैव दर्शन से लेकर के काश्मीर से लेकर के दक्षण में जो शैव संप्रदाय विक्सित हुए हैं वह सबको मिलाकर के जो शिव का सुरूप आप लोगों के सामने क्या बनता है या क्या बनना चाहिए यह सारा उस द्रिष्टि को लेकर के हम चर्चा करेंगे जब आप शिव शब्द की बात करते हैं और उसके तीन आयाम हमने यहां रखे हैं कि समाज शास्त्री आयाम क्या है और वो मैं अभी आप लोगों के साथ बात करूंगा कि समाज शास्त्र कहने के पीछे मेरा भाब क्या है उनका सौंदर पक्ष क्या है और दर्शन पक्ष क् आ जो है जब जब सुने जानकरिया है अब इस शिव के जो तीन रूप आप नीचे देख रहे हैं एक करता रूप हमें दिखाई देता अपने परंपरा में जहांपे वो अव्तार लेकर करके यसुरूं का वद कर रहे हैं, उनको वर्दान भी दे रहे हैं, भोगता के रूप में भी आप देखते हैं कि वो किस तरह से ध्यानस्त हो करके अपना ही ध्यान कर रहे हैं और फिर वो ग्याता के रूप में भी आपके सामने हैं, तो नोर, डूर और इंजॉयर के रूप म तो आप लोग अपनी स्क्रीन के उपर जो देख रहे हैं, यह बीच में वो चित्र हैं जिनको आप कहते हैं कि एवं मया ग्यातम, कि ऐसे मैंने जाना. स्क्रीन के उपर आप पहले जो देख रहे हैं, यह शुरू परिवार देख रहे हैं, यहां से मैंने बात करना चाहता हूँ कि जिस सोशियोलोजी की मैं बारे में आपको कह रहा था, समाजशास्त्र, वो यहां से शुरू होता है. और हमें भारतिय समाजशास्त्र यहां से ही शुरू करना चाहिए था, चाहे एक विकल्प के रूप में दें, जो वेस्टन सोशियोलोजी है. यह यहां पर सोशियोलोजी कैसे शुरू होती है, कि आप यह देख पा रहे हैं कि एक और सिंग है, एक और बैल है, एक और सर्प है, एक तरफ मूशक है, एक तरफ मोर है, तो सारे ही विरोधी जो हैं वो शिव और पार्वती के सानिध्य में आतर के अभय रूप में बैठे हैं. तो इसका मतलब है कि भारतिय परमपरा में जब आप सोशियोलोजी शुरू करेंगे, तो सबसे पहला जो उसका तक्व होग होगा, वो अभयता होगा. दूसरा इसी में आप एक और बात ध्यान दीजिए, कि यहां पर शिव जो है, वो हिमाले पे बैठे हैं, जहां बरफी बरफ है, कुछ भी पैदा नहीं होता, तो इसका मतलब है कि कोई ना कोई ऐसी युगती, कोई ना कोई ऐसा तक पुराहा है कि हमें भाड़ती समाच शास्तर के आधार के रूप में स्थापित करना चाहिए, और इसके आधार पर परिवार या ग्रिहस्त जिसे आप कहते हैं, वो समाच शास्तर के मूल या स्तंभ क्या लिजे, वो सिद्धो होते हैं, और वो जो वेस्टर्न साइकॉलोजी जहां प नीचे के भी आप चित्र में अगर आप देखें तो देवदा, आसुर, रियक्ष, मुनी, गंधर्व, सारे के सारे जो है वो शिव के शरण में आते हैं, तो इसका मतलब है कि टोटल सिश्योलोजी जो विक्सित होगी, वो औल इंक्लिूसिव होगी, तो पशूज तक, देव स्रिष्टी तक सारे के सारे इसमें सम्मलित होंते, उसके बाद आप इधर आजाए, ये तो सुश्योलोजी की बात थी, जब हम सौंदरे की बात करते हैं, तो एक और वो नटराज की रूप में हमारे सामने दिखाई देते हैं, जहां वो नित्य करते हुए आपक नारीश्वर के रूप में एक लास सिन्रिक की उनका हमें दिखाई देता है, तो ये सौंदरे की पराकाष्ठाएं हमें दिखाई देती हैं, तो सुश्योलोजी और सौंदरे के बात आप इधर की ओर जब देखते हैं, तो यहां पर वो सिद्ध योगी के रूप में हमें द दिखाई देता है, बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ा करके मैं अपनी बात को विराम दूँगा और आज के मुख्य वक्ता को इस विशय के आयामों को खोलने के लिए आमंत्रिक करूँगा, जो हमें उपलब्ध साहित्य होता है, उस साहित्य में आप देखें, दर्शन क रूप में आपने शंकराचारे का ये स्टोत्र पढ़ा ही होगा, और ये श्लोक आपके सामने है है मनो बुद्ध्य अहंकार चित्तानी नाहम, नच श्रोत्र जिवे, नच ग्राण नेत्रे, नच व्यों भूमेर नत्वेजो नवायु, चिदानंद रूपह शिवोहं शिव कराता है, और संदरी के रूप में अगर आप देखें तो शिव महिनने स्टोत्र का ये श्लोक जहां पर वो नित्य करते हुए, जो है, मही पादागातात, ब्रहती सहसा संशय पदम, पदम विश्णोर भ्राम्यत, भोजग परिग, रुग्ण ग्रह गणम, मुहूर दौर द वो अपने आपने ऐसा संदरे है, नित्य में ऐसा संदरे है, कि जब उन्होंने अपनी जो है, पाद का आघात किया धरती पे, तो वो धरती नीचे धसकने लगी, संशय में पड़ गई, और जब अपनी भुजाएं उन्होंने हिलाई, घुमाई, अपने नित्य करते हुए, तो विश्णू का जो पत था, वहां तक वो छू गए, और जब उन्होंने जो अपनी जटाएं थी, उनको अपना जब हिलाया, नित्य करते हुए, तो उन्होंने सारे का सारा जो जू लोग है, वो सारे के सारे वहां पर उसको संशय में डाल दिया, तो आप देखें, तो इ इतने चेतन रूप को आप उसको शिव का रूप देकर के कैसे संदरे में उसको समाहित कर देते हैं, और फिर समाज शास्तर के रूप में हमारे पास लिखा हुआ जो नीचे, सबसे नीचे आप देख पा रहे हैं, वो भी स्तोत्र है, और अर्धनारिश्वर स्तोत्र जहां पर आप यह देख पाते हैं कि शेव और शकती दोनों एक साथ और पूरे सॉंदरे के साथ हमें उपलब्ठ होते हैं तो शिवा और शिव दोनों का ही एक साथ हमें यहां पर रूप मिलता है जो कि समाज शास्त्र का आधार बनता है तो कुल मिलाकर के ये मैंने आप लोगों के साथ ये पक्ष रखने का प्रयास किया है कि इन तीन पक्षों को आज हम विद्वान वक्ता से समझने का प्रयास करेंगे और अंतिम बात ये जो आप देख पा रहे हैं कि ये शिव के इतने सारे आयाम है ये उन में से कुछ मैंने यहाँ पर रखे हैं कि इन सब आयामों को हम हमारी बुद्धी में हमारी जो संख्षित बुद्धी है लगु बुद्धी है तुछ बुद्धी है उस बुद्धी में ये सारे के सारे नाम किस पंदनों को उत्पन करते हैं और उस पंदन को शिव रूप में समझने में हमें हम कैसे सामर्थ है वो अधिक विक्सित हो वो उसका विस्तार हो वो सूक्षम हो वो गहन हो को सगन हो इसी के लिए मैं आमंत्रिक कर रहा हूँ आज के मुख्य वक्ता प्रोफेसर डॉक्टर आंगेरस्टी को कि वो इस सारे विशे पर हमारा मार्ग डर्शन करें और हमारी दृष्टी को जो है वो विक्सित करने में सहायता करें अँछ नश्षिवाय स्वांताय रुग्डाय आपिते तेंसेव इरदाब हार भूपाय शुम्पर्वाय नमारे नमारे विद्वान सुटिवन और भिन दिशाओं से आए हुए भिन दिशाओं के आचारे लोग, स्थारिदे लोग, सबी लोगों के साथ संबाद करने का यह आज अब सिर्फ प्राप्त हुआ है तो मैं समझता हुँगी बड़े स्वभागी का दिन है कि हम लोग अपनी जो मौलिक परमपरा है, उस मौलिक परमपरा का इस तरह शेक पुनरा बलोकन करते हैं जब उसको फिर से देखते हैं, टटोलते हैं तो उसमें से कुछ ने कुछ फिर एक नया निकलाता है तो वो वास्तम में इस स्रिष्टी क्रम के अंदर जो नूतन और पुरातन की जो कौनसेप्ट हैं वो बड़े मंद बढ़ जाते हैं, वो नया पुराना कोई बहुत जाजा अंतर नहीं रहता है, वो शी को हम खोचते हैं, तो वो जैसे हम प्राचीन करके संभोधित कर रह हो करते हैं, तो नूतन निकलाता है, और नूतन का जब अनुशन करने लगते हैं, तो वो हमें किसी और दूसरे युक्याबाद निकलाती है, तो इस तरह से अपनी परंपरा का ये जो अनुशीलन है, वो अनुशीलन करने से हमारे सामने हैं, हमारी संस्कृती का, हमारी जीवन के चतुरदशी को भगवान शेंकर के शुरूप का संधान करने में जो बैठे हैं समिस्ताहों की बड़ा मारा एक सोभाग्य है कि भारती परमपरा को हम शिर्व के मातिम से आपके आवास ठीक नहीं आ रहे हैं हेलो हेलो हुआ है बादो है अज्टी है आरे अचे दर से गॉइड हुआ तो वास्तम ही हमारी जो पर वह हैं नंपर वों का पर्वों का अपना जाती अनुसंद्धान जैसे हम कैतें कि मिलकर के एक बार हम सारा राष्ट जितना समाज है जितना लोख है वो इस तरह से कि प्रति एक विश्श्ट पर्व की उपर रितु-परिवरतन के साथ एक साथ मिलकर के सारा लोग जित जो सारा देश जो है वो अपना अपनी परंपरा के मूलकियों थोड़ा ग्रसर हो और उस अग्रसरता मेंसे फिर वो वर्तमान के लिए जो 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 को योगी उसमें से उपलब्ध होता है उसको उसमें से उपलब्ध करें ये उसका मूल उद्धेश रहता है आज ये शिव के द्रिश्टी कौन रहा पहले उस विशिष्ट द्रिश्टी कौन को हमें समझे लेना चाहिए कि इसका एक मूल कारण क्या रहा है मूल ये है कि हमारा सारा जो ग्यान है उस सारा ग्यान दो तरह से विभाजित है एक प्रकार्शे सारा ग्यान जो है वो विभाजित है विभ कि प्रार्थनाम को चुने हैं, तो उससे समझ में आएगा कि असतो मा सद गम है, तमसो मा जोदिर गम है, मृत्यो और मा अमृतम गम है, या हम मृत्यू के बारे में सोचते हैं, या हम अधर असत के बारे में सोचते हैं, या सत के बारे में सोचते हैं, या हम तमस के बारे में स के सोचते हैं जब अप्रकाश के विष्य में सोचते हैं कि अधिन के अंदर ये बारे में इस सोचे हैं, इस सत के बारे में सोचेंगे, अंदगार के विशे में सोचेंगे, प्रकाश के विशे में सोचेंगे, तो उसमें हमने भी भाजन करके ऐचे बनाया, कि हमारा जो प्रकाश दिवस है, दिवस जो है, वो हमारा संपूर्ण प्रकारशे, हमारा जो एंद्रिक जग कि अधीन एक प्रकार से कार्यरत रहता है शब्दाऊत्मकं सर्वमिनम समस्तम यह सारा जो जगत चो है शब्दाऊत्मक होकर के हमारा सारा जो भाषा का प्रियोग कहां होता है दिन के जागरण के अंदर हो रहा है जागरिती दिन जो है वो जागरण का प्रतीक है जागरण में हमारी सिति क्या बनी रहती है कि बाहर के विश्यों का हमारा जो शब्द जगत है उस शब्द जगत के माधिम से हमारा सारा ग्यान विस्तिर्थ होता चला जाता है इस शब्दात्मकम्सर्वमिद्न समस्तम। लेकिन शब्दस्य फिर हमारे अंदर विचार आना शुरू होता है, जब हम बाहर के उस बहुत ज्यादा यात्रा से, बहुत ज्यादा परिश्यम से ठक जाते हैं, तो फिर हमें थोड़ा सा सोचना पड़ता है कि ये सारे के अंदर सारा बाई जगत जो है उससे एक ब्रह्म टूपता है जैसे कि लगता हमें कि नहीं कुछ और देखें अंदर चले तो उसमें वो कहता है कि शब्दस्य सत्य इंद्रिय व्रित्य ग्राईशा शब्द की सत्ता जो है वो किसकी उपर है आगे शब्द की सत्ता इंद्रिय ग्राईश है और इंद्रियों की सत्ता मन के अंदर ग्राईश है मनोमयम में समस्त में तत ये सारा मनोमय जगत और मन की सत्ता जो है वो उसमें परमसत्ता हमारा जिसे हम अध्यात्म कहते हैं उस अध्यात्म में परिनिश्टित है तो हम एक प्रकार से बाहर से भीतर के और फ़र लोटने या है तो रात्री जो है वो प्रतीर किस चीज का बन गई कि लोटने की एक प्रक्रिया है क्योंकि जब हम बाहर से ठक जाती हैं बाहर की बवस्थायां हमें अपूर्ण दिखाई देने लगती है, पूरता नहीं उसमें आती है, तो उस अपूरता में फिर से खूरता लाने के लिए, हमें लोटना पड़ता है अपने भीतर की तरफ, अपने मूल की तरफ जाना पड़ता है, और वो बाईिच जगत जो है उसमें से वो ये देखना पड़ता है कि सरोत कहां पर है ये समस्त ग्यानों का जो सरोत है ग्यान चाहिए बाईश है, external है, internal है जो भी ग्यान है वो सारे के सारा ग्यानात्मक सारे का सारा जगत है शेवों ने इस बात को बहुत प्रारम से ही इस बात को समझ लिया और उसके लिए उन्होंने ये शब्द प्रयोग किया जो बड़ा महत्वूर्ण शब्रहा कि चाहे वो द्वाइतवादी शेव हैं और द्वाइतवादी हैं उसमें शेवों के भी तीन स्कूर हैं जो एक द्वाइतवाद के अंदर वो ज्यादा भक्ति का प्राधानी रखते हैं और लेकिन भक्ति का प्राधानी रखने का मतलब यह नहीं है कि द्वाइता द्वाइतियों सिध्धानता है कि नहीं डुएलिटी भी है और नॉन डुएलिटी भी है तो वो दोनों ही स्थितिय के अंदर भक्ति का सुरूब भी बदलता चला जाता है और भक्ति जो एंत में वो ग्यानात्मिका ही हो जाती है अद्वाइत के अंदर तो इस तरह से जो तीनों शेवों की जो स्कूल है वो उन शेवों के उन जो कहना चाहिए कि संप्रदाय क्राम से जो चलिवी परंपरा है अद्वाइत अद्वाइत परंपरा है और अद्वाइत की परंपरा है तीनों परंपराएं शेवों में प्रचलित हैं और तीनों ही परंपराएं जो हैं एक दूसरे की पूरक बन जाती हैं तो हम देखते हैं कि मुल रूप में हम शिव को एक इस रूप में जानते हैं जिन इANT शब्दों के हम प्र 여자 को कभी कभी जानना बहुत अवश्र हो जाता हम बाराज जोतिष लिंगों के दर्षिण से संपूर्न भारत एक एकमूत yay होता है ہ्मारे सामने राष्टا है वो ही शिवरूप में ही प्रकट होता है फिरों से तो उसमें अब लिंगम शब्द के उपर विचार हम जब करते हैं तो उसमें वाचस्पती मेश्र तो बड़े दर्शन के कादभुत मेधा रही हमारे तो कहीं ध्यान में आ रहा है मुझे कि वो इसको गृत्पत्ति इस दंग्जे कर रहे हैं लीनम गमयति लिंगम लिंग का अर्च क्या है लीनम गमयति कि वो आपका स्वर्गुप जो आपका आच्छादित हो गया है जो वो परिच्छिन हो गया है जो सीमित हो गया है उसको जो बाहर ले आता है वो उसको जो प्रकट कर देता है तो वो प्रकट करने वाला क्या है उस प्र प्रकाश शब्द से अभीद करते हैं, प्रकाश शब्द का प्रयोग करते हैं उसके लिए, सहजयत इमहान प्रकाश हा, यजमिन दिश्टे ने दिश्टे क्यों पी, वो महा प्रकाश, और शेव शास्तर की ही ग्रंथ के अंदर, वो प्रयोग करते हैं, कि वर्धता महा प्रका वह महाप्रकाश अब वह महाप्रकाश जो है वो किसके लिए है क्योंकि ग्यान के लिए शब्द कहें तो ग्यान शब्द जो है इस प्रकाश के आगे थोड़ा सा पीछे रह जाएगा प्रकाश शब्द के वोपर थोड़ा सा केंद्रिदम करें तो हमें लगेगा कि जोतिर लि लिंग की उपासना कैसे करनी है उस जो द्रिलिंग के तत्त को आत्मसाद कैसे करना है यह आज की यह जो शिवरात्री है शिवरात्री की यह स्थिती है और यह जो स्थिती है इस स्थिती को समझने का अविप्रा है किवल मात्र यह मेरा कोई वैयक्ति यह पर्सनल मुक्ति का प दिश्टी कहते हैं या समाज के दिश्टी कहते हैं लेकिन यह धियान रखना चाहिए कि हमारी परमपरा के अंदर समाज शब्द का प्रियोग नहीं होता था समाज शब्द का प्रियोग बहुत चोटे से वरक के लिए होता है सताम गोश्टी समाज आप हमारे जहां जो कि गंणों के अंदर उनको कहा जाता है लोक देशना लोकनात्हानाम सत्वा श्वालका सब्सक्राइब करता है और वैसे हम लोग आपनी पर घरों के में आदर भी भच्छों के नाम भी लोक नाथ रखते दें जितन Reg जो इस परकार कि छब प्रयोगी होते तो लोक शब्ध जो है वह बड़ा व्यापक है और नोकके शब्ड का प्रयोग लोक शब्ड का प्रयोग जो है वो जड़ से डोनों के लिए ही हो जाता है भूलो भी यह लोक बरंपरा है वो किस प्रकार से लोक मने आलोक वो प्रकार और द्रिष्टी दोनों ही रुसकार्थ है क्योंकि जिससे लोक शब्द बनता है वो है प्रकार शरूप वो है लोचन उसी लुचधात उसे बन रहा है कि लोचन शब्दकार्थ है और हो सकता है कि जो हमें भा इस लुपी बन जयाता है जिससे हमें ग्यानात्मक्वी यह हूं क्रियात्रमक्वी नियुथ इच्छात्मक्वी है हमारी इच्छा ग्यान और क्रिया कि यह जो तीन श्रेणिया यह त्रिक बनता है यह त्रिक जो है यह इस लोग के अंदर स्रिजन करता है इस लोग का स्रिजन कहां चे हो रहा है उस महाप्रकाश के अंदर उदे होने वाला उसी का जो एक उसको हम संकल्प कहें उसको विमर्ष कहें उस परमशिव का ही जो संकल्प है उस परमसत्ता का अगर हम संकल्प कहेंगे तो फिर भस जाएंगे कि जैसे कोई परमशिव का कुछ एक मन है और ऐसा है उस प्रकार से ये अभिप्रा यहां नहीं है तो यहां योग करते हैं ये महेश्वरानन्द वर्धताम महाप्रकाश है विमर्ष विस्पुरित निश्चलोध योता है ये महाप्रकाश जो है ये शिवरूप जो महाप्रकाश है ये वर्धताम अग्रसर होता है ये ऐसे ही अग्रसर होता रहे अग्रसर होने में हम लोग फिर उसमें शब्र के ब्रह्मे पढ़ सकते हैं, ये अधर सरत्य हैं, वो प्रकाश्च वह है, वो चलता है गतिशील है, क्या है उसके, तो उसको वे आकर क्वालिफाई कर देते हैं, विमर्ष विश्पूरित दिश्चलों द्योता है, वो उसके अंदर जो विमर्ष आता है प्रकाश के अंदर ही जो उसका विमर्ष उसके अंदर जो एक इच्छा का उद्य हो रहा है हम उसको संकल्ब कहने क्या पेक्षा उसके लिए विमर्ष शब्द का प्रयोग करने लगे विमर्ष का भी हमें जब लगां कि विमर्ष शब्द से भी थोड़ा सा अस पुक्ष नहीं होता है तो हमन certains निष्टलोद्योद्योद्यॉद्यद्य उसपुर्ब करता है विमर्ष करता है उसका स्पुरण करना यह स्पुरत्ता शब्द जो है शैवों का बहुत ही महत्पुर्ण शब्द है यह स्पुरत्ता जो है यह स्पुर्ण शीलता जो है प्रकाश का स्पुर्ण जो है उसका स्वभाव है प्रकाश का जो प्रकाश है वो प्रकाश का स्वभाव है कि वो स्पुर्ण करता है वो आग आगे चागे फैलता है बढ़ता है आगे अगरसर भी होता है और अंदर की तरफ भी चलता है जब अंदर की तरफ वो प्रकाश चलता है अंदर की और चलने का मतलब आप समझे वो अंतर स्फुरन जो है उसका अंदर की और जब स्फुरन होता है तो वो उसको हम शिवराती कह इस अंतस्पुरण की योर जब हम बढ़ते हैं तो उसके लिए काश्मी शेविजन के आचार लोग कहते हैं उद्यमो वहरवाः उद्यम उद्योत या उद्यम जो है वो अनतस्पुरण है उसका अंदर की और उसकी जो स्पुरणता जब होने लगती है तो वो उसमें एक अध प्रक्रिया जिसके अंदर हम कहते हैं उसका स्फुरण जो है अंदर की और जो प्रकाश का स्फुरण है नहीं तो प्रकाश में अगर स्फुरत्ता ना हो तो उसमें सजीवता नहीं आएगी उसको सब जाने के लिए शेविजन लोगों ने कुछ उदारन रखे हैं कुन उद अगर उसमें विमर्ष नहीं होगा, अगर उसके अंदर ज्ञान शक्ति नहीं आएगी, उसके अंदर क्रिया शक्ति नहीं आएगी, उसमें कोई इच्छा शक्ति नहीं होगी, तो फिर वो बिल्कुल एक प्रकार का जड़तत्व ही बनके रह जाएगा वो तो, इसलिए उसके अंदर बो जो स्फुरत्ता है स्फुरन शीलता जो है यही उसका स्वभाव है इसको शक्ति कह लीजिए इसको स्वभाव कह लीजिए तो यह स्फुरत्ता जो है उस्फुरत्ता के कारण हम देखते हैं कि हमारा जो दर्शन है वो प्रकाश विमर्श स्फुरत्ता यह शेवों क स्वरत्ता के लिए टेक्निकल टर्म क्या है जो हमारे काविशास्त्र में प्रयोग वी वह प्रतिभा और इस प्रतिभा ने प्रकाश की इस स्वरत्ता ने ही संस्क्रित वांग में के अंदर कालिदास को जन्म दिया है और कालिदास का जन्म हो रहा है कालिदास के कादलों के अंदर अगर आप शिवतत्त को देखें तो वो शिवतत्त को आप किसी एक विशेश दर्शन प्रनाली में न बंद करके उसमें एक बड़े व्यापक रूप के प्राप्ट कर सकते हैं. तीनों Kalidas की जो नाठक हैं, क्योंकि Kalidas अगर भार्ती साहितिक परहमपरा में, बिचार प簡ारा के अंदर, अगर सवंदरी की दिष्टी से देखा जाए है, समादशास्त्री की दिष्टी से देखा जाए, तो काली दास हमारा एक बहुत बड़ा मॉडल बनता है काली दास के वो देकर के आधुनिक यूप के अंदर भी दो हमारी पूरवज परंपरा के लोगों ने बहुत मारमित सिंतन किया था उनमें से एक शियरविंद हैं और दूसरे कमींदरविंदर टैगोर हैं इन दो लोगो कोने काली दास को बड़ी closely बहुत ही निखतना से समझरे का प्रयास किया है और संभवत है कि काली दास जो है उनके अंदर वो शास्त्र जो है वो एक पुस्तक बन के या पुस्तकीय ज्ञान बन करके नहीं स्पुरून हो रहा है वहां वहां वो पुरत्ता एक प्रतिभा के रूप में प्रकट हो रही है और ये प्रतिभा हमारी जो है इस प्रतिभा को आपने समझना हो तो समझे कि कभी में जो कलपना है ये कलपना शक्ति जो है कभी के अंदर प्रतिभा ही वो शिव की प्रतिभा ही वो प्रकाश का जो विमर्ष है वो कभी के अंदर एक उसकी रचन को प्रेजित करता है वो उसकी स्पिरिट है तो हम उस वरत्ता को स्पिरिट की माध्यम से समझें जा किसी अन्य माध्यम से समझें तो वो प्रकास जो है वो यहां पर एक यह कि परोशिव जो है देखने में बिलकुल ऐसे लगता है कि जैसे वो समाधिस्त है निश्क्रिय है ल इसलिए को जहते हैं कि सास्पुरत्ता, महासत्ता, देश काला विशेशनी, वो जो परमप्रकाश है, उसका जो स्पुरन होना, उसमें से जो उमर्ष का स्पुरन, शक्ति का जो स्पुरन होना है, वो स्पुरत्ता, जो है महासत्ता, वो देश काला विशेशनी, वो हमारी जो बुद्धी है हमारा मानसी ज्यान है वो कर देश और काल की सीमा के अंदर ही दौरता है लेकिन वह पर वगनवर्त स्वारता जो है प्रतिभा रूफ जो वो स्वारता है वह सांदरे कास्रजन प्रकार्शे करती है कि वह देश और काल के भी परेष चली चाथी है CT Sun golden की बाद हम मातरना हो करके वो फूरन शीलता है उसमें कलपना की भी प्रवनता शामिल हो जाती है इसलिए शेव दर्शन जो है वो जितना दर्शन है उतना ही वो सौंदर्य के प्रतिमानों को गरता चलता है अगर आप कुमार शंभवं पढ़ेंगे तो पैर पैर के उपर आपको ऐसा एक प्रतियक जो भी उसमें जो कुछ भी सामने था जो समुख बिल्कुल पाशविक स्थिती में था जो पशो की स्थिती में था वो जो लौकिक था उसकी अंदर अलौकिकत्त्य का संचार कैसी किया है इनों ने लौकिक में जब अलौकिकत्त्य का संचार होता है उसको हम और आउचित्ति की अंदर समाज का दर्शन की उसे रहता है इसलिए मनुशी का जो बोध है उस बोध की विशे में जगर हम विचार करती हैं तो उसको तीन भागों में बांट लेती हैं एक प्रदम भाग में जैसे रखा है इनोंने कि उसमें आत्मदर्शन है आत्मदर्शन यह हम जब बाहर की और जा करके बाहर की और आत्मदर्शन करने के बाद हम फिर भीतर की और लोटना चाहते हैं वो हमारी शिवरात्री बनती है उस शिवरात्री में हमें लोटना होता है अपने पास फिर से क्योंकि यह एक आदेश जो हमारी इंद्रियां है इंद्रियों का जीवन है, ये सारी जो इंद्रियां हैं, वो सारी की सारी धीरे धीरे ले हो करके और उसके बाद चतुरदशी के उस उपासना के बाद जैसे ही चतुरदशी जो है, वो अमावस्या में पढ़नत होती है, तो उसमें उस मनो ले, उसमें पूरुन अनुपसे, शिव के साथ हम अ आगरसर होना और कृष्ण पक्ष में नहीं तो नॉर्मली हम कृष्ण पक्ष के उत्सम नहीं मनाते हैं बहुत कम दो ही हमारे मुख्य रूप से तीन रहते हैं यह को उसमें दीपावली है और कृष्ण जर्माष्टमी है और तीसे यह शिवरात्री है तो यह उसमें रात्री क उसका अंदर की तरफ चैतनी को अपने चैतनी को ले जाना और उसमें अपने मूर रूप से फिर से स्पर्श करने के बाद फिर से बाहर के और उसका स्परण होना यह अंतस्परत्ता और वही स्परत्ता यही उसको विश्वात्मत बनाते हैं यही उसको विश्वातीत बना दे परमशिव का जो सवरूप है उस परमशिव के सुरूप को जब हम जोतिर लिंगों में जहां जहां भी जाते हैं उस तोत्रों में पार्च तो वही होता है लेकिन वह स fijुरत्ता को दिखानें की लिए हम शिव को निर्ट के माध्यम से प्रकट करते हैं नाटिशास्त्री अंदर एक ध्यान आ रहा है मुझे कि उसमें मुनियों ने प्रश्न किया भरत से कि ये शिव का स्वरूब क्या है कि नित्यकारी शिव जो है ये नित्य जो है नित्य में इसमें ना कोई भाव है ना इसके अंदर रस है तो ये नित्य का क्या मतलब हुआ ये ये नित्यक ऐसा है ये बनाय है सवागान आमत्राइंपर ये ऐसा प्रशन कम लोगों को पता होगा यह प्रश्न महामुन्यों ने किया कि है कि इसमें ना कोई कथा है तो ना कोता है और ऐसके आंद़ कुछ ऐसा है कि ना कहानी है ना भाव है ना रस है तो फिर ये नित्य का प्रियोजन क्या है तो उसने कहा कि भरत ने उत्तर दिया कि इसमें जो ये शिव जो है ये वो अपने लिए नित्य करते हैं ये शिव का नित्य जो होता है कि सके अंदर एक आत्मस बंदन सवयम को वो जो अभिव्यक्त करना चाहते हैं जैसे उस में उसमें एक प्राकट है, उसका मूलतत्व रहता है उनकी एक आनंदा वस्ता अपना जो शरूप है अपने शरूप को अपने आनंद को वो अभिव्यक्त करते हैं उस तरह से तो इसमें मनुश्यों को उसमें कथा या उसमें नहीं लेकिन ये एक उसका जो मूलतत्व है उस मूलतत्व का जो अंदर वो रस ढूंड लेता है क्योंकि रस भाव की अपेक्षा जो है उसके माध्यम से स्ष्टी के माध्यम से वो मनुश्यों को है क्योंकि मनुश्य जो है वो भाव से बंचते हैं रस से बंचते हैं तो मूलत तो कैसा भी है लेकर मूलत तो कैसा भी हो हम उसमें भाव ढूं ऐसा है, उसके नित्य के लेकर के बहुत अच्छे अच्छे पद्य हैं, मही पादा, घादा, ब्रजित, सहसा, साईश है पदम, अब जैसे ही नित्य से पहले वो शिव जो है, अपना पैर जमीन के उपर, उस मंच के उपर जैसे ही पैर रखते हैं, तो क्या हो जाता है कि पैर ही ऐसे लगता है कि धर्ती को लगा कि वे मैं तो गहुंए, क्योंकि शिव का अफ़ों क्योंकि मूल्परम सत्था का सपन्ध है, वह प्रत्म सपन्ध, जो है उस सपन्ध के अंदर आते ही, धर्ती घपरा जाती है, उसे मही पादा, लिष्णु और भ्राम्यद, विष्णु का पाइर जमें पर जैसे ही ठप किया तो धर्ती जो है कहाँ पुठती है क्योड मैं संशय पदम, पदम विश्णु और भ्राम्यत, विश्णु का पर जो अंतरिक्षः उसके नक्षत राधी जो है वो, भूझ परिख है रुपनक ग्रहगनम, भूझ परिख वो शीब की जो नित्ति के अंदर उठती है, नित्ति के अंदर, तो उससे जो रुपन को ग्रहगन, जो है, सारे नक्षतर तौर्थारा वो गवराउटते हैं, कि यह एंक इस परिख हमारे मुन लग गया हुआ है तो गुमाते हैं तो जटाओं से ताडित हो करके जो लोग है वो दौस्थ्यम यादी वो दुस्त हो जाता है वो भी अस्तिर हो उटता है लेकिन कहते हैं कि हिश्यो जगत रक्षाए तुम नटसी लेकिन तुम तो जगत की रक्षा के लिए तुम्हारा नित्य होता है तुम्हारी विभूता वाम विभूता है इसके कारण ही शिव का अन्य से थोड़ा अंतर हमें दिखाई देगा कि शिव की सेना में शिव की सेना में सब तरह के लोग जो हैं असुर, सुर, देवता, यक्ष, किनर, गंधर, राक्ष, समस्त जातियां, समस्त लोग, समस्त में कहलाते हैं, इसलिए वहाँ पर जब भी आप देखेंगे कि जब शिवस्तुती होती है, तो उसमें बहुत ज़्यादा ये, एक तो ये है कि जो सिविलाइस्ट सुसाइटी है, वो सब ये समाज है, उसमें कता आती है कि शिवो पेक्षित हुए, दक्ष प्रजापती ने यग्य किया, और दक्ष के यग्य की अंदर घटना, सब लोगों को ये कथा पता है, तो सती की जो है उसके अंदर, शिव की उपेच्छा कर दी गई, वो सब सिर्जेष्ट होने पर भी, उसमें कितने सहस्र देवताओं का, दस रहस्र के लगवक्त, देवताओं का अमंत्रन है, यग्य के अंदर और सब गठे हैं, लेकिन उसमें शिव को स्थान नहीं दिया जाता है, और ब्रह्मा जो है, वो संभवत है, उनको ये समझ करके उपेक्षित कर देते हैं, कि वो असब है, उसको कोई ध्यान ही नहीं रहता है, कि एक सिविलाइस सोसाइटी के अंदर लो के पास चला जाता है, वो लोग की रक्षा के लिए जगत रक्षा है, तो मनट सिने नुबामी भगी होता, जगत की रक्षा के लिए, वो कता, आप सब लोगों को पता है, कि उसमें उपेक्षित होने के परिणाम सुरूब सती नहीं आत्मदाह किया, और शिव जोना एक सध यह बड़ी अदूत माद है कि काश्मीर शिविजम में जाकर के, जो केवल मात्र गईत में नृत्य करने वाले शिव थे, वो नृत्य करने के अपेक्षा, वो अपना पंच कंचुकों से अभिनाय करते हैं, उसमें आचार अभिने गुप्त जो है, वो उनका जब करते हैं, तो उसमें उनको लगता है कि वो उन कंचुकों के माध्यम से, वो शिवतक तो ही है, जो मनुष्य के रूप में, उसमें किसी भी रूप के अंदर, चांडाल के रूप में, कोई के रूप में, इसके रूप में, उसके रूप में, आचार शंकर को तो काशी के अंदर आप ज जुजरते समय तो वो चांडाल हसने लगा तो आचारी शंकर ने वहां देखा उस विश्वर भगवान शिव का वहां विश्वनाथ के प्रकट हुए और विश्वनाथ के प्रकट होने पर वे आचारी शंकर ने स्वयम घोशना कर दी चांडालोस्तु सतुद्विजोस्तु ग गुरू हो, कुछ भी हो, मैं उसको गुरू मानता हूँ, तो काशी में विश्वनात का प्रकट होना, जिस काशी के बारे में हम काशी शब्द का भी प्रयोग करते हैं, तो यह करते हैं, काश्याम ही काशते, काशी, काशी सर्वप्रकाशी का, काशी जो है, सर्वप्रकाशी का प्रकाश शब्द जो हमने जिसको बोलता लिया था कि वो प्रकाश शब्द जो है शिवत अद्व के लिए प्रयोख होने वाला जोतरिलिंग के लिए प्रयोख होने वाला कि वो किस तरह से ये प्रकाश है जिसकी स्थापना समाज के लिए लोग के लिए शैबों ने स्थापि की इसलिए काश्मी शहिविजम में आचारी उत्पल ने जब बात कही तो उन्होंने कहा कि देखो यह ज्यान जो है इसका प्रकाशत स्वरूप ही है तो ज्याना दृते नार्थ सत्ता ज्यान रूपम तो जगत ज्यान के बिना हम अर्थ की सत्ता नहीं मानते हैं अब यह ज्यान से बिलकुल एक अलग दृष्टी हो जाती है वो बिना ज्यान के अर्थ की सत्ता नहीं है यह उसमें कि ज्याना दृते है ज्यान के बिना अर्थ की सत्ता नहीं है इसलिए ज्यान रूपम ततो जगत इसलिए स सारा जी जगत है ये ग्यान रूप ही है इसमें ग्यान रूप होने में इसका मतलब यह है कि जो जड़ है वो जिसे हम वो कह रहे हैं उसमें भी वो भी एक उसके पीछे भी पूरी प्लैनिंग है उसके पीछे भी एक पूरी कि पूरी चैतन्य है उसके पीछे काम कर रहा है सार वो चेतनी का ही गिलास है जिसे चिदानंद लहरी कह देते हैं या उसमें चिदानंद लाफ शेवों का विशेश प्रियोग है उसमें अंदर चेतना का चित का रत वहां क्या है ग्यान है और आनंद जो प्रियोग करते हैं वो चेतना ग्यान और ग्यान केबल ग्यान के जयानों नहीं इमात ड़े है वह आंन्द भी है वहां पर आंन्द में ही उनका स्वातंतर है और उनका प्राकट्टी जो अपना प्रकाशन है जिसको हमने स्फुरुन कहा था वो स्वुरत्ता जो है उस स्वुरत्ता के कारण शिव जो है हो समाज को एक व्यवस ब्यवस्ता है यह ज्यान के कारण ही लोक में ब्यवस्ता है यह ज्यान ही हमारा वाई ज्यान भौतिक ज्यान लोक ज्यान विज्यान यह सारे का सारा जो है यह विश्वात्मक भी है और विश्वातीत भी है दोनों सित्यों को शहीव लोग स्विकार करते हैं शिवलिन को आख् वो ऐसे उनमें हुआ कि कौन बड़ा है उनके अंदर तो शिव के पास गए तो उन्होंने शिविलिंग को प्रकट कर दिया और कहा कि जाओ इस कहा दिया और अंत ढूंड के आओ पौरानी कथाएं जो हैं वो सारी कथाओं के पीछे एक अभिप्ताय है वो आम आदमी के लिए जो बात कही जाएगी क्योंकि शहिव को आम आदमी के पास भी जाना है जो बिलकुल अशिक्षित है उसके पास भी जाना है जो शिक्षित है उसके पास तो जाना ही है अशिक्षित के पास भी उसका उतरा ही है इसलिए लोक की रक्षा करने के लिए ऐसी कथाओं का आम आद कि आधियान को भी यह समझा दिया कि यह अनन्त से स्ष्ष्टी आती है लेकिन वो जो अनन्त है उसको अनन्त ही मनुश्य नहीं छोड़ सकता उस अनन्त को वो अपनी सांत्ता के साथ जोड़ता है तब ही उसके कर्मों के अंदर एक सौंदर्य आता है प्रकाश आता है सौंदर्य गर्थ क्या है सौंधरी को हम रूप शब्जे बहुना ब्याख्यात करते हैं और उस रूप का श्रिंगार का विशास्ति लोगों ने जिस तरह से ब्याख्यान किया है वो ये मानते हैं कि स्टिष्टी के अंदर जहां जहां भी निखार आता है वो जो निखार है उस निखार का नामी स्टिष्टी मेध्यम उज्वलंबा तत सर्वम श्रिंगारे नोगवमियते बोधराज कहते हैं इस लोग में जो कुछ भी शुची पवित्र उज्वल वो सब श्रिंगार के साथ ही उसको श्रिंगार कहा जाता है वो जो उज्वलता है उज्वलता जो उर्धुन ज्वलन उर्धुन ज्वलन है उपर की और जो उसका प्रकट होना प्राकट जो है उसका ज्वलन है प्रकाशन है वही श्रिंगार है उसी श्रिंगार को लेकर के काली दास जब इस पुदातिता के अंदर जाती है तो कुमार संभभवं के अंदर मैं सौंधरी के उन प्रतिमानों की उपमाऊं प्रेक्षाओं जालंकारों का कुछ उसमें जाजा निरूपर नहीं करूँगा उसमें सब लोग जानते हैं उसमें कुमार संभवं के अंदर जिस दंग से उन्होंने प्रकट किया है एक पूरा पहले वो एक भारत को जिस दंग से प्रकट करते हैं तो हिमाले को क्या महत्त देते हैं अस्टित्तर अस्याम दिश देवत आत्मा हिमालयो नावन रादी राजा वो देवत आत्मा हिमाले को देवत आत्मा की पद्वी दी कि ये देवभूमी है इसे देवत आत्मा के अंदर और इसे तो मेख को वो कहते हैं कि तुम वहाँ उपर जाना तो वहाँ पर तुमें भरुवान शंकर के बिद्रन्यस्तम् सबधें चरण नियास मर्धिन तुमालिय है वो वहाँ पर तुमें शिफ्टों नहीं रिखाई देंगे तुमें लेकन शिफ्ट के जो कुछ पृंट्स मिल जाएंगे तुमें फुट्रिंट्स मिल जाएंगे पता कैसे लगेगा शश्वत भक्ति अरुबचित भलिम भक्ति नम्रे भक्ति में नम्र हुए सिद्ध लोगों के द्वारा वहां पर उन उसकी परिक्रमा करके वहां पर उस पांजरियां भी खेरी हुई हैं उनसे तुम जान जाओगा तुम यस्मिन दिष्टे परंख शिव क कि उस स्वरूब को जब तुम हे मेख देख लोगे तब तश्मिन दिष्टे करन विगमा अदूर्द मुद्धूत पापा तो तुम्हारे जो करन जो इस्ट्रूमेंटल जे सारे का सारा मन प्रान पुथी इंद्रियां जे सारे करन हैं सारी जो आपके इंस्रूमेंट हैं य कि माले की ऊपर उस परम्शिव के सिर्फ कुछ दो जो चिन है वो चरण वहां पर वो शब्रयो की है चरण का शिव के जो चरणों के वहांपर च्छाप लगे हैं उच चरणों की चीछाप देख कर की तुमें पता लग जाएगा कि क्योंकि वहांपर जो शिध लोग है उन् goin, उसितने प्रकाशन से ही जरा सा तुम्हें चर नियास का ही पता लग जाएगा अगर तो उस्तने मात्र से, करह discour जो समस्त हिद्यों, तो करनों के ही पवित्र हो जाने से, करन विग्मात, सारी जो तुमारी यह जो एक्टिविटी है, बाहर की एक्टिविटी सारी प्यारी जो अशुद्धता को ले आती है, वो सारी एक्टिविटी जो है, वो सारी शांत होकर कि करन विगं सारी इंद्रियां जो है Most हो जैंगी मन शांत हो जाएगा रह वह दुम्द्धूत पापा तो सारी पाप सारी मलिंता के निकल जाने से कलपन देश्य स्थिर गण बदप्राप्त ये शद्ध धाना तो सिद्ध लोग जो है उस स्थिर रूप से सदा शिवत्य के अगण बन करके ही रहने में वहां लीन रहना पसंद करते हैं और उनको बदप्राप्त होता है तो शिवरात्री में उस पर शिव को जहां पर रात्री में क्या है करन विगमात ये करन विगम हो जाएं और थोड़ा हम आपने उस मूल को फिर सपश करके फिर उसमें एक नए प्रकाश के साथ एक नए उसमें जो है उसमें स्पुरत्ता है क्योंकि हमावस्या के बाद ही पौरण शुक्ल का आरंभ हो जाता है तो यह उसमें स्थिति है कि हमारा जो सौंदर्य है सौंदर्य की दिश्टिका है कि सौंदर्य एक प्रकास का प्रकाशन है लेकिन यह प्रकाशन मनुश्री के लिए प्रकाशन जो है वो सारा एक इंद्रिय जो आन्पूल संबेदनों से उत्फण हो रहा है. और यह जो अनुकूल संबेदन आ रहे हैं, यह सारे के सारे जब उसके लिए उपासना करते हैं तो जो श्रीवसंकलप सूप्त है, जिसके अंदर यह बार बार उष्टा है, तन में मनह, श्रीवसंकलपम, स्थुफ, यस्मिन रिचह सामजयूंग की जो आपको point बना सकता है यसमेन रिचह सामजय यूंग की यसमिन प्रतिष्ठिता रथनापा विबारा जैसे रथ की पहिये की नाभी में और फिक्स होते हैं और निश्चित फंसे होते हैं ऐसे ही जिस मेरे मन के अंदर ये रिचाएं और ज़ू यह सारे मंत्र, सारा म्योजिक, सारा संगीत और साहित, यह सारी, यह सभी जिसके वंदर बीट पड़ी हैं, वो ऐसा मेरा जो मन है, वो शिव संकल्प प्राप्त होने पर ऐसा है मेरा मन जागरत हो जाता है, उच जाते हैं, तन में यह मन है, शिव संकल्प मस्तू, वो मेरा मन जो है वो शिव का ही संकल्प, शिव के संकल्प में ही लीन हो जाए, ऐसी संभावना के साथ प्रार्थना करते हैं, तो उस प्रार्थना का अभी प्राय कोई केवल प्रार्थना मातर ही होता है, वो एक परोक्ष रीती से कहा जाता है, परोक्ष प्रियाही देवा, ये प्रत्यक्षत द्विशा है, जो स्थूल बुद्धी के लोग होते हैं, उनको प्रत्यक्ष कहना पड़ता है, लेकिन जो सेंसिटिव लोग होते हैं, उनको प्रत्यक्ष नहीं कहना पड़ता है, उनको परोक्षभाब से, व्यंजना से, व्यंजना शक्ती से, संकेत से करना पड़ता है इसलिए वहाँ पर जहाँ पर हम यह लाते हैं व्यंजना को लाते हैं द्वनी को लाते हैं तो वहाँ पर उसमें सौंदर या आ जाता है शब्द का सौंदर्य आपने देखना हो तो स्वर का सौंदर्य देखना हो वो सारा कलाओं में मिलेगा इसका मतलब है कि शेवों के लिए कलपना जो शक्ति है जो कभी का एक बड़ा ही स्वाभाविक उसकी उसका पोटेंशल है वो जो कलपना शक्ति है विचार शक्ति जितनी विचार शक्ति प्रिय है शेवों को उतरी ही कलपना शक्ति प्रिय है कलपना का तिरसकार नहीं हो सकता महां पर क्योंकि शीव स्वेम समस्त कलाओं का, शम्भोगे यससे विश्षानती सा कलाने ता, लीते परमानन दे या आत्मा सा परा कला, वो कला शब्द का प्रयोक्षेगों ने बहुत खुल के किया है, और उस कला शब्द के मूल में, यह समस्त कलाइं जो है, जाहे वो नित्य है, समस्त कलाएं तो समस्त कलाएं यह किसी हैं वो कहता है कि यह जो लोग थे शारु वार्नेकम यह नाट वेद की रचना कैसे हुई कि नाट वेद की रचना करते समय वो क्या किया उन्होंने कि जग्रहःः पाठ्यम रगवेदात वो पाठ greatly जो क्रम्दा ब्रह्माने वो रगवेद से लिया और सामभ्यों गीति में साम से गीते लिया ययुर्वेदा दभेन्यान और रसान अधर्वनादपी अधर्वेद से रसों को लिया और उसमें इस तरह से चार वेदों से चारों को ये उसके ले करके तो उन्होंने उसमें नाठी का निर्मान किया नाठी के निर्मान करत क्या है सामाजिकों का संतोष करना समा माज को एक निश। करना है, एक मस्त उनको बनानाईगी, उनके अंदर एक बीबिता के अंदर एक यूनिटी कॉसकी अंदर अनेकता के अन्दर एक की स्थापित करना, यह नाट bog गा. जिसए उनका जियसमें और भाज महां बनाया सार्वबरनिकम यह सभी वर्णों चिसके अं पिर यहां पर नाटी के अंदर भी को रहा है रुद्र ने इसको नाटे को अपनी स्वांग में परवती के साथ इसको अफिकत किया अब सोचिए कि आपकी स्वाजिकता है कलाएं समाज को लोग के अंदरिष्टी में रखकर के ही कलाओं का निर्मान होना अगर लोग नहीं है तो उस कला का कोई अभी भ्यक्तिकार्थ नहीं रह जाता है कुछ के इसके लिए इसलिए लोग कहता है त्रेगुन्योद्वमत्र य और लोग ही जिसका चरित है त्रेगुन्योद्वमत्र लोक चरितम नानारसम दिश्टे नानारस हैं इसके अंदर वो उसमें शिंगारादी है नाना तो उसके अंदर त्रेगुन्योद्वमत्र लोक चरितम नानारसम नाट्यम भिन रुचेहर जनस से बहुदा पेकम को अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको सौंदर और आपकी सामाजिकता समझ में आ जाएगी सारी नाट क्या है कहता है परिभाशित करते हैं बिन रुचियों के सब अलग अलग रुची के लोग हैं सब लोग बिन बिन रुची के हैं लेकिन क्या हो गया नाटिक के अंदर आकर कि बिन रुचे जनस से बहुदा एकम समारात हैं एक का समारात है रुद्र ने जिसको अपने ही स्वांग से प्रकट किया था तुमा आकर तब्यत के रेस वांगे भिवक्तम द्धा ये द्धा भिवक्तम का तीसरा श्लोग जो था नमस्शिवाई चनमस्शिवाई चामपे गौरार्ध शरी रिकाई करपूर गौरार्ध शरी रिकाई अब देखे ये जितना वैशम में है उसका समाधान सामरात सी जिसे कहते हैं उदोनों का सामरात सी कैसे करते हैं चामपे गौवरार्ध शरी रिकाई इस्वर्न चनमपती से कहते हैं बहुत सुगंदी और स्वांदरी में एक अध्वर्ण जो है चामपे गौरार्ध शिवा का स्वरूप है और करपूर गवरार्थ बिल्कुल ट्रांस्पिरिंट गवरा करपूर मुष्टपूर करपूर की तरह है जिनकारते शरी है धम्मिल लकाई एक केश सज्जा केश कलाब विधिमत बना हुआ है दूसरा जो है उसे जटा धरा है जटा एंधिली डाली बि और नमस शिवाहिए जए्ञा नमस शिवा शिवाए कोन है तक प्हर शरीसंग Owdh Ken लिकाए चंपा कि कुसुम के समान जिनका गवरार्थ शरीजा है और धम्मिल लकाई और जिनका केश कलाब जो है सौंदर्श निर्मित और वह दूसरे हूं करपूर गवरार्थ करपूर जड़ा अधराए जड़ा के माने होता है जो केश कलाब वो ठीक ढंग से कंगी नहीं किया हुआ है बहुत जड़ा उसमें सभाई नहीं करती है जड़ा अधराए नमस्शिवाई नमस्शिवाई तो ये उसमें ये हमारी सामाजिक तक हमारी जो नाट शास्त हमारा जो कलाएं ह उन कलाओं के माध्यम से श्राइबों ने जब ये बात कही तो तब तो दर्शन में जब गए तो उन्होंने कहा दक्षना मूर्तिस्तोत्र में निरूपन करते हैं और ये देखिए एक कैसे बनता है इधर आचार शंकर करें भु रंभां शेणलो निलम बर्महर नातौ हमाइश हुबुबार उसमे है ये अस्टमूर्ती जिससे और उसके बाहर कुछ उस उस शिवत्त के बाहर कुछ दिखाई ही नहीं वेता है नाम्यत किंचन विद्यते भी मिरिश्टाम जस्माप परस्माद भी हो तसमे शिवरु मूर्ते नमीदम शीदक्षिना मूर्ते कालिदास अपना नाट कारंब करते हैं तो इसी अश्टमूर्ती शिवका शाकुंतल में स्मर्ण कर लेते हैं और उसमें विक्रम और वशियम में मालविकागने मित्यम में भी वो जो शिवका स्मर्ण करते हैं वहां तीनों द्यानों में आप देखें वहां भी दूसरी जगा अश्टागरियस्य क्रिस्टन जगद भी तनुखर भी भ्रतों ना भी माना आठ अपनी मूर्तियों से जिनों ने अब वो मूर्त भी शिव है और अमूर्त भी शिव है अमूर्त जो है उसको मूर्ती में आना ह और मूर्ति को फिर अमूर्त में जाना है वहां से अनंद समुद्र की लहरों को उसमें से उद्य होना है और फिर लहरों को उसमें बापस भी चले जाना है तो यह उद्य और अस्त का खेल जो है यह जो स्पुरबता है तो अंतर लीन विमर्शा तो मैं समझता हूं कि थोड़ा सा इसमें है कि यह अलग-अलग विशह जो हैं सौंधरी को ले करके या समाज को ले करके जा उसों दर्शन को ले करके तिन अलग-अलग व्याक्षान भी हो सकते हैं और उसी में उनके साथ संबबते ज़यदा नया है यह थोड़ा सा वो कि कमातुस त भूप जिनका, और ये प्रकाष ही क्या है, यही तैसे ही ये यान प्रूप, यह प्रकाष ही यह ज्यानात्मक और ग्यान के विला इस जगत में जड़कि भी सता नहीं है, जड़न जो है वो भी उसे चταν्य का ही वी उसी का श्वत रूप और दूसरा बहुता है नहीं ग्यानाद रिते भावा और नहीं किसी ने के निचित विशे ही करेता ये मनुशी का जो अंदर का साइक गौर्ड जो है वो भी ग्यान के बिना उसका भी कोई अर्थ नहीं रह जाता है किसी ने ग्यान के बिना भावाव का साक्षादकार नहीं किया है और बाहर के जगद का भी जो साक्षादकार है वो इसारा ग्यान रूप है इसल一下 होता है तो उस हमें स्पंधित करता है सूर्योदय को देखकर कि हम सम एक दम सूर्योदय जैसे होने लगता है जो जैसे सारा पक्षी जगत वह सारे का सारा गा उखता है जैसे अस्तिर उखता है सभी जगा से उसे म्यूजिक उचने लगता है तो बाहर की आशदिया हमेरे शरीर के अं हमारे साथ उन औशिधियों का संबंध है हमारे साथ उस त्रिशा लगने पर हम क्या करते हैं जल तत्य के बिना उसकी शांती नहीं होती है तो जल का हमारे चेतन्य के साथ संबंध है उस जल में भी चेतन्या है इसलिए यहां पर नदियों को बिक्षों को परवतों को यो उने सभी को कहीं ने कहीं अपने से जोड़ा और उनको शीव की ही विभूती माना और ये ultimate, लिए उन्हेंने कहां कि ये जो लीला अर्थम कल्पितम द्वैतं द्वैतं फिर्विक श्रिवद खीर लीला कि कि लीला किरने के लिए द्वैती मीश कल्पना करते हैं दिना Candal Mama पहले थे रौब iş्मशाने धूमे, शब्दूम्री। श्मशानी के अंदर शब्धूम्रे। शबू के धूमें से धूम्राकाश मे उसकी शुटा भ्स्म से, उस्वयम का शिंगार करते है। आम अद्मी तो भाख घरणा होता है उसकी। लेकिन जो पूर्ण स्विक्रिती है जो पूर्णता है उसके इंगर वो सभी स्विक्रित है इसलिए तंकाल मैं माला बहले है ती रौब दिरे शुम्शाने अदेशे शब्द हुमत हुम्रे प्रचंड वात चुहिते रनवेज मैंने शांत समुद्र को भी देखा है उसके किना प्रचंड वात शुविते रनवेज जब प्रचंड वात से शुवित समुद्र होता है तो जो शिव जिखाई देता है तो वो शिव को भी देखना जो है प्रेक्षे महारुद्र दवई वरूपम हेरुद्र मैं उसमें तुम्हारा रूप अब जो इसको देखेगा वो स्व स्पोरत्ता आएगी वो अपनी उसके अंदर वो इमेजिनेटीव पावर जिसको हम इमेजिनेटीव पावर में कहें के उसे स्पोरत्ता कहते हैं उसके अंदर जो चित का स्पोरण है उस चित के स्पोरण से ही उसको दृष्टी प्राप्त होगी और मैं समयता हूं कि उसी दृ काश्मीर शास्त्र सम्मिलित हो करके पूरर रूप से शिव का यह उसमें वह करते हैं कि एसा कौन सा रूप है तुम्हारा जो वास्त्रेक शुरूप है हे शिप क्या है आचार्य दुरवासा गहां के यो उन्होंने मामस्पूत क recommending तीनों को एक को दुखवाद्वाद का प्रचार करने के जनका भरति और वासा स्वेम जब निरूपन करते हैं तो कहते हैं कि मैं तुम्हारी महमा का वर्ण वैसे तो क्या करूं प्रज्जा कर सकता है कोई आदमी तुम्हरी महमा का लेकिन प्रज्जा के नुसाराइब करता हूं वो वर्ण करते हुए कहते हैं इसके साथ हम समयते, कि भगुएन शीम का जो परम रूप है उस चोर जाती प्रुवासा कहते है न ब्रम्हा विश्नुरुद्र विश्नुरुद्रव सु रौपती रवरा ना सु रौपत्रि नाशुरा न प्रिथिल्न यवर्दी न सकते हैं नव वाज़ और नच गगर नतलन मोडशो नव काल है। वो स्थिति नज देश है, न काल है, ना आप है, ना अगनी है, ना जल है, ना प्रित्व है, ना अकाश है। नो विधा नव यज्या नचर विशैशनुद। नो विए नोविकल्पा। ना गृंध है, ना पुस्तक है, ना तुर्चिताब है, कुछ भी यहां नहीं है। नो भी अनो विकल्पा, वो एक स्टेट मेंट, स्टेट ऑफ फॉट्लेस्नेस की जो ना विकल्प नहीं है, स्वज्योती सत्यमेक्यं तरजयती पतम सच्चिदा अन्द मूर्ते, ये सच्चिदा अन्द मूर्ती परमश्योत, तुम्हारा वे स्वरूप है, स्वज्योती, वो तुम्हार जो स्वज्योती स्वरूप है, उस स्वज्योती स्वरूप की ओर, ये रात्री का समय चुना गया, कि इस शिव रात्री में, रात्री में प्रकाश, रात्री कारता अंद्रकार नहीं है, रात्री शुप्ति अंदर रात्री रख हदायती, रात्री प्रकाश का व्या वो ब्लैक एंड वाइट जो जो कुछ भी है सब शिव रूप ही है उस शिव रूप तार के अंदर ले जाने के लिए हम सौंदरी के प्रतिमानों का भी शिवों ने उसी तरह से निरुपन किया है तो शिव जो है इसको सुंदर तार के दिश्टी से आप देखें तो अद्भूत रूप की कल्बना कालिदास में जो की है और जो रूप की कल्बना भवभूती ने की है भवान शंकर के अनेक रूपों को इस ट्रेंग से सुरूप किया है लिकनुजी को वह अगोरे भ्योग, घोरे भ्याः, घोर घोरतरे भ्याष्ट सभी तरह के तुम्हारे जो रूप है नवस्टूप के इप्षाह ये कहे कर मैं समझता हूं ये आज शिवरात्त्री के इस दिन आज सब के लिए मंगल कामरा इंप्रस्टूप करता हूं समस्ता हूं की मरवान शिवर के उस दिन जाने के लिए बहुत अच्छा है उसके अंदर बहुत बहुत मंगल कामरा इंदनेवाद धन्यवाद जोग साब, आपने जिस तरह से इन तीनों पक्षों को हमारे सामने प्रस्तुत किया है शिव को केंद्र में रखते हुए और और साथ ही साथ उसकी व्यापकता को प्रस्तुत किया है उससे आज ये चो टुकड़े टुकड़े ज्यान के हमारे भीतर बैठे हुए थे वो आपस में काफी हट तक जुड़े हैं उनका समन्वे बनने की संभावना बनी है क्योंकि हम लोगों की दृष्टी समाने रूप से ऐसी रहती है कि अगर एक पक्ष देखते हैं तो बागी सब पक्ष छूड़ जाते हैं दूसरे की वह जाते हैं तो पहला छूड़ जाता है लेकिन आप जैसे लोगों के सानिध्य में ही हमें ये सीखने को मिलता है कि ज्ञान की एकात्मता का या संपूनता का अर्थ क्या है अन्य था टुकडे टुकडे लेकर के हमें लगता है कि कभी हम इधर के पक्ष को पकड़ लेंगे और कभी उधर के तो उसके लिए धन्यवाद शब्तो बर्याप्त नहीं है लेकिन फिर भी धन्यवाद करने के लिए मैं जरूर बात में आमंत्रिक करूंगा डॉक्टर सीके जहाजी को डॉक्टर राजेंद्राजी को लेकिन उससे पूर्व जैसा कि हमारा ये सत्र होता है खुला मंच खुल साथ सांचा कर सकते हैं बिलकुल स्पश्ट रूप से यदि आप मैंसे किसी के कुछ प्रश्ण है कोई जिप्यासा है कोई और पक्ष जोडना चाहते हैं तो आपका हार्दी कभी नंदन है और उसके बाद डॉक्टर सीके जहाजी सभी कॉलेजिस की ओर से और डॉक्टर रा सब्सक्राइब करने हैं जो किस नंसके प्विभाग से हैं जोड़पुर यूनिवर्स्टी से वह हमारे साथ जुड़े हैं उनका भी हम आर्थी कभी दंदन और स्वागत करते हैं डॉक्टर आनंड जी अगर आपसे बात शुरू की जाए तो ज्यादा बेहतर नहीं है आनं प्रश्म या किसी को टिपनी हो तो तो जी उदेख लिए उदेख कुलकरणी जी नमस्कार अंगेरस गुरुजी बोल रहा हूं भरुज से यह हमने काश्मीरी शेविजम के बादे में सुना पड़ा किन्तु यह दक्षिर में शैववाद का जो प्रचार प्रसार हुआ है त तो वो कौन से शास्त्र में डिस्क्राइब दक्षिर का जो शैववाद है तो दक्षिर में वो आपको सुरूप मिलेगा ना यह जो वैसे तो यह आपको काश्मीर शेविजम के जो ग्रंथ हैं यह दक्षिर में भी अविलेबल हैं लेकर दक्षिनात्यों का मूल रूप से जो स्वरूप रहा यह पाशूपत लोगों का द्रिष्टी को वीर शेवों का लिंगायतों का यह जो उनके अपने-अपने शेव सिध्धानतों की उपर उनका साहिद अविलेबल है वहां पर खूब और उनके अपने द्रिष्टी जो है वो द्वाइत परक्वी है तो क्योंकि वो भक्ति इसमें जो विशेश रूप से मैं चर्चा नहीं कर पाया हूँ वो था कि ज्ञान और भक्ति का सामरत सी जो है कि दाक्षिनात्यों की भक्ति दाक्षिनात्यों की भक्ति और काश्मीर शेवों की भक्ति का सुरूप क्या है और वो उसमें भक्ति में भी बड़ा वेलक्षन है बड़ी खुबसूरती है उसके अंदर भी और दाक्षिनात्यों के जो संप्रदाय हैं उनका बहुत काभी उसमें उपलब्य है वहां पर साहित उसका पाशुपत का वीर शाहिव का लिंगायतों का तो लेकिन वैसे यह संपूर्ण भारत में यह इस दिश्टी जो रही वो भी दिमान रही है लेकिन लक्षिन के अंदर जैसे यह जो मंदिर जो बड़े-बड़े टैंपल्स है उन टैंपल्स के अंदर जो भक्ति और उसका जो स्वरूप वहां पर मूर्त रूप का जैसे क्योंकि महां वो बहुत सारा सुरक्षित रहा पुल्स के अंदर कलाओं के माध्यम से वहां पर जो स्वरूण हुआ वह भक्ति का ज्यादा अधिक स्वरूण रहा लेकिन वहां पर ऐसा नहीं है कि काश्मीर शैवशास्त्र नहीं पहुंचा क्योंकि जो बड़ा विलेक्षन मुझे कि शिवसूत्रों की व्याक्या शिव अधिनव और शेमराज को लेकर के दक्षिन के विजवान के काश्मीर से काश्मीर शैविजम लेकर के दक्षिन में जाकर के स्थापित हुए हैं बहुत से जी डॉक्टर राजेंद्रा जी सर मैंने तो यही सिर्फ एक ही कहना था कि कोटी-कोटी तो परणाम अंगिरस जी को और मैं यह सोचती हूं कि आप बड़े भग्यशाली हैं बस क्योंकि कोई प्रशन तो हाई नहीं सर कुछ प्रशन रही ही जाता सर कि उसके वक्तव्य के बाद ना रगता है कि सब कुछ कि सब्क्राइब सब्सक्राइब अ हुल 25 रगता है कुछ है चाफ़ मैं समय हैसा प्रमिकोट बहुतहई बहुतम theorem 7 कर सके बहुत बहुत सर रहे द्यार कोंदने Carryma के जितने भी शिक्षक हैं और जो भी और चात्र हमारे साथ कभी-कभी जुड़ते हैं सर वो सब शोता गणभी बहुत अभीभूत होते हैं सर आपके वक्तव्य से और हिर्द्यंगम करते हैं सर आपकी बात को ऐसा मेरा मंतव्य है सर और मैं सर आपकी प्रतिक्षा में हूँ 21 तारिक को और आश्या आप निराश नहीं करोगे सर क्योंकि यह सर मेरी अपनी संस्था में यह मेरा अंतिम सेमिगार है सर मेरी रटार्मेंट है भी इसी मन्त तो इसलिए सर मैं आपके दर्शन जरूर चाहते हूं अपने उन छात्रों को भी करवाना चाहती हूं जिन्होंने जो इवी प्रफम वर्ष में आओ जिन्हों आपको दर्शन नहीं किया सर और हमारे प्रिंसिपर भी नहीं आये तो वो भी देखें गए सर तो मुझे अच्छा करेगा कि ऐसा ही विद्वान का हमारे महाविद्यार्य में आग्मन होगा धन्यावाद सर बहुत लोग धन्यावाद एक मेरा है उससे पूर जहा साब कुछ कहें कि यह जो लॉकिक शिव हैं जिसको बोला भंडारी यह मैंने लिखा हुआ है यहां पे स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे होंगे यह बोला भंडारी क्या हुआ कि हिमाले से उतार के उनको सीधा काशी के हम महाशम्शान में बिठ इंटिफाई करता है यह अपने आपने समझने वाली बात है क्योंकि वैदिक शिव कर भी चलिए हमने कोटेशन देख लिए पौरानिक शिव लेकिन इसके साथ ही डॉक्टर सी के जहाजी का प्रश्न भी आप ले ले लिए जहा साथ अपने कॉन म्यूट कर रहे हैं जी सर प बहुत से कामना है वैसे तो प्रस्न नहीं ही प्रस्न नहीं है परन्तु एक थोर इसी जहना की दिरशी यह चाहिए कि जैसे हम लोग यह कहते हैं परमशिव अज्ञानम की वबंध है अज्ञान ही बंधन है और ज्यान ही मोप्ष है है तो अज्ञानम के जो नौलेज है जो हम विवध सास्त्रों को पढ़ते हैं संसारी को ज्ञान जो है उसको हम अज्ञान की श्रेणी में तो फिर संसार में रहकर के यह जो संकुरन नौलेज है है उसको नौलेज के है साइंस जिसे जियान कहता है नौलेज कहता है उसको हम इस परंपरा में क्या था बस यह थोड़ी सी दिग्यास है यह दिखिए यह जो एक जो पहला प्रश्णिया और दोनों में थोड़ी सी मैं संगती बिछाने की कोशिश करता हूं कि जो पहला प्रश्ण है वो है कि विकल्प जो है जो हम एक परिछिनता के अंदर जो जी रहे लोग है ना महुत लिमिटेट सी जीवन जीने वाले लोग जो है तो वो ऐसी स्थिती में आ जाते हैं कि जब हमारी एक विकल्प बृत्ति बनती है हम सब लोग उसमें विकल्पों के अंदर ही उल्च जाते हैं सारे अपने ही थौट्स हमें जो है हमें बांध लेते हैं तो अगर उनके उपर भोला बंडारी कहने के पीछे तो प्रश्ट कारण सिर्फ यह रहा कि भोला शब्द का आर्थ मूर्ख नहीं हैता है भोला का अर्थ होता है कि वो शुद्ध स्वरूप भोला का आर्थ यह है कि वो जो भी अनपेक्षित है उसको भूल जाता है वो उस को याद नहीं रखता है अपनी स्मृति के अंदर हम लोग अपना स्मृति में उसको कुछा का रखते हैं कि तुम ने उस समय मुझे यह कहा था इसलिए मैं तुम्हें नहीं जो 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 है उसमृति है हमारी वो स्मृति जो है उसमृति संसकार जो है उन्हीं के कारण हमा सारा बंधन बना रहता है तो भोला वो है कि जो उसमें वो स्मृति उस प्रकार की अनावशेख स्मृति बनने ही नहीं देता है आप सम्झेहे नहीं सम्झेह. आ शुरौ्दोशौ. भूजो बोला है वह उसको, उसके ऊपर वह स्मृत्ति, क्योंकि वह मान भी उसका बना यह नहीं, है जैसरे हम बच्चा है भूथालिण इसलिए, वह बहुत सारे रादिश से मुक्त रहता है, उसको पताह नहीं लगता है क कि उसके घरवालों नहीं उसके किसको वो घरवाले परेशान घुम रहे हैं लेकर वो बचा देख रहा है कि इनको क्या हुए वो बिकशेप वीकशेप जो यूस्तिति आती है नुए वहाँ पर आवरन और विक्षेप जहां दोनों ही नहीं है वो उसका भूलापन है उसका ठीक वो कहता है वो जानते हुए भी नहीं जानते हैं जो भगवत गीता के अंदर जैसे वो कहते देना कि नहीं यह उसमें वैसे देखो तो कहता है कि तुम अर्जुन इस बात को कि मैं सब जानता तू जानता है पिशला यह सब भूल जाओ तो भूबी स्मृति क्योंकि हमारी जो स्मृति है वो हमारी अगर स्मृति जो है वो ध्रुबा स्मृति परिनत ना हो तो वो स्मृति हमारा जंजाल बन जाती है वो विकल्पों का समूर वो भोला भंडारी इसलिए है कि उसके बास अभी उसको किसी ने अगर यह भी किसी प्रशन पूछ लिया उसमें उसके जो भक्त हैं वो उसके भोले पन से ही वो निल्व्याजता सीखते हैं, निल्व्याजता होना सीखते हैं, एक शिकारी है स्कंद पुराण के अंदर जिसमें वो कहता है कि मैं वांचा में ना हम अपि सर्व धनाधि पत्यम मुझे धनपती नहीं बनना है महाराज, यह शिव का भक्त कहाएगा, ने तो बाकी लख्वी विष्णु का भक्ति जो है वो लख्वी चाहिए, लेकिन यहां वो कहाएगा अगर मेरा फिर जनम हो फिर जनम हो, तो मैं तुमारे चरण कमरों पर मन राने वाला ब्रहर बन गया हूँ बस, इतनी ही मेरी आगाम चाहिए, अब जिसने सारे शंकल्पों को उखाड के पहंग दिया यह भोरा है, यह भोरा है, क्योंकि बिकल्प ही नवरित्ती जो है, यह जो थौटलसनेस है, अग्यानी नहीं हो, अग्यानी नहीं है, मूर्ख नहीं है, वो रियक्ट कर सकता है, लेकिन वो उसके लिए हर छोटी छोटी बात जो है, उसको प्रभाविती नहीं करती, उपर से निकल जाती है जैसे पत्थर के ऊपर वो कहते हैं ना कि प्राण जो था प्राण को उन्हें ने अग्रसर किया तो असुरों ने अपने सारे शस्त्रों के प्रहार उस पर किये लेकिन प्राण के ऊपर जैसे वो शस्त्र पढ़ते थे वैसे वो मिट्टी के ढेले की तरह चूट के नश्ट हो जाते थी, तो इसलिए वहां पर जो विकल्प हैं, वो आकर के बिलकुल विर्थ चले जाते हैं, इसलिए बोलापन उसका है. अब उसमें वो संकल्पों और विकल्पों के ताने जाने में इस तरह से नहीं बंद होई हैं, जैसे आम मनुश्य बंदे वोई हैं, ज जो है शेविस्म के अंदर जो डखा है ऑनबो पाए, शाक्तों पाए और शामभबों पाए, यह जो हम कहते हैं अग्यानम के लिए बंद थे तुरु जीता है, शास्थे मलम तत्समिृतम अग्यानम का मतलिब यहां पर वह अग्यान नहीं है, जाना भाव नहीं है, क्योंकि यहां पर अपूर्दा है पूर्दा का बोज ना होना जो है यह अज्ञान है मुझे विज्ञान तो आ गया लेकिन विज्ञान के साथ मैंने दूसरा पक्षिजु था उसको मैंने खंडित कर दे मैंने का नहीं मैंने मानता कि यह साइंटिस्ट को किसी को पूछो कि क्या तुम इश्वर को मानते हो या पर्मतत्त को मानते हो तो वो उसमें वो कहता है नहीं यह मेरा विशह नहीं है मुझे इससे क्या लेना देना है मेरे लिए मैटर जो है वही सब कुछ है मैटर से ही मुझे सब कुछ लेना है यही करना है वो ही करना तो वहां मेरे उसको कह देते हैं कि यह तुम भी उस आग्यानियों की तरह बात करते हो بن क्योंकि तुम ने समभावनाओं को ठब कर दिया जहां हम वहां समभावनाओं को ठब कर देती हैं वहां हमारा सठोरन रुक जाता ओछежд है यत्र शास्त्रानि शास्त्रों के बारे में एब कमेंट करते हैं कि यह शास्त्र जो है वह उनक प्रकाश शिभ है कि हम चाहते हैं ुसके साथ हम जुड जाएं लेकिन उस परमворव के लिए ही प्रकार के ज्दान भी ज्यान है। वह शेशिक दर्शिन है a'tomi curios theory है有ी जिस कापढ़ी दुनिया भर की Georgies ayn वे केबल मात वो मात्र रुछ नामों को हमारे सामने एक और सामने नैंय और प्रॉब्लम्हां कर दी आगे से आगे तो वह पर वो कहता है कि नहीं झाल हुए वह स्वरूप का नुसंधान स्वरूप को ने शरू ने दिखा पाती है कि वस्तु का बास तर विश्टों गया अभी ग्व्जान जा पूँछ कि ग्यान कहेगा कि ये सारे का सारा जो भी ये इसके अंदर विज्ञान कें इंदर जो कर लिए ये प्रश्ण सारे गलत है हमारा ये प्रश्ण नहीं है हमारे विज्ञान का प्रश्ण यह कि मैं जो मेरे को नियम है वह प्रक्रिया है वो प्रक्रिया विशेज कभी भी किसी उसमें उस तरह के नहीं पहुंचती है वो उस देसे सुरूप के अंदर चलती रहने वाली, उसमें धीरे धीरे परिवर्तन होता रहता है, मैंने आज ये ठीरी निकाली फिर उसमें कल को और बदा, वो इसलिए वो विग्ञान जो है, वो क्योंकि relatively उसमें नए से निरंतर चलता रहता है, और फिर दूसरी संभावनाओं को समाप्त कर देता है, उस का इसकी दिशा में गया हुआ आदमी या उसको आप कहें कि आओ आज हम वोड़ा शिवरात्ती है, तो वो कहेंगा कि तुम ने क्या करना है, शिवरात्ती है तो भाई, लेकिन अगर मुझे कोई कहेगा, वेज्ञानिक अगर कहेगा, कि आओ हम उसमें तो मैं उस संभावना को लेकर के चला जाओंगा, कि नहीं, नूकलिस के आगे मुझे से समझना चाहिए, इसलिए वहाँ पर शिवता के अंदर जो है, वो चाहे, अज्ञान जो है, वो भी एक अभरन महातर, अज्ञान वहाँ पर मूर्था ऐसी अज्ञान करती है, नहीं है, उसको अज्ञान को अचुक माना है, कि जिसे शिव ने स्वयम वर्ण किया अपने उपर, स्वयम ही सावी भोला बन गया है, यह उसके, और वागी यह जो इन विज्ञान को वो अस्विकार नहीं करता है, लेकिन इनको वो कहता है, यह अपूर्ण है, सारी दिष्टियां पूर्ण है, इन्हें पूर्ण ता क्यों और आना चाहिए, दो और संग्षिप्ट से वक्तवे ले ले लेते हैं, डॉक्टर आनन्द गुरिये जी, राश्ट्र से हैं, और उसके बार डॉक्टर रूपिका भिनोर जी, फिर हम इस सारे समाचार को, सारे विचार चर्चा को समाथ करेंगे, जी, आ मेरा नमस्कार, मेरा एक ही प्रशना है, आप सदाशिव मुर्ति के उपर कुछ बोलेंगे, जो रुद्र महेश्वर और सामब सदाशिव की होती है, जो एलिफेंटा में दिखाई देती है, एलिफेंटा में बहुत देर होगे मुझे देखे हुए, अब मेरी स्मृति में नहीं है, लेकिन सदाशिव में जो सुरूप उसमें, काश्मीर शेविज़ में जो सुरूप आता है, उसके बारे में जानना चाहेंगे, जरूर्द क्योंकि एलिफेंटा में, जो मैंने देखा, बहुत मुद्दत हो गई, सन 66, 67 के लगभग देखा हुआ है, तो अभी वो मेरी उसके स्मृति में नहीं है, लेकर उसमें ये है कि ये जो उपर से जो हम अवतरण की प्रक्रिया लेते हैं, कि वो जब पर्म जो शिवता है, उसमें जो विकास की प्रक्रिया शुरू होती है, प्रकाश जो है, वो उसके विमर्ष का उदय होते ही, जो स्थिती है उसमें ये परमशिव परमशिव से शक्ति और शक्ति से दूसरी अवस्था जो आ जाती है वो सदाशिव की अवस्था है सदाशिव अवस्था में क्या है कि वो सकल शिव का जो उपर स्वरूप बनाया हमने वो क्या है energized consciousness उसको हम कह देते हैं अंग्रेजी में वो ऐसी चेतना जो शक्ति जिसके अंदर जागरित जिसमें शक्ति जागरित हुए लेकिन अभी प्रस्पूर्टन नहीं प्रस्पूर्टन की इस्थिति में नहीं है बिल्कुल मैसूस ही नहीं होगा ऐसी एक बिल्कुल समस्थिति है और शक्ति के अंदर जो है वो उसमें वो conscious energy वो energy जो है वो conscious हो गई है और यहाँ बार उसमें सदाशिव स्थिति के अंदर यह है कि conscious energy जो है वो वो उसमें in vibration लेकिन अभी भी वो तरलता की स्थिति में है वो एक energy का शक्ति का वो जो शिव का जो प्रकट रूप है उसमें वो अहन और इदम के जो दोनों तत्व है वो बिल्कुल अत्यांत सुक्ष्म रूप के अंदर बें दिमान है उसके अंदर लेकिन सदाशिव से ही आगे जो स्रिष्टि का आगे चलेगा शबी तो सदा शिवता जो है वो एक प्रकार से एक विशोनमुख शिवता का मूल जो है जहां से सिष्टि की प्रक्रेयारंब होती है त्रूंकि वो उसमें जो वाइब्रेशन जो पंद है प्रत्मा स्पंद प्रस्वोटं की ओर जो स्पंद आता है वो उर्जा का प्रत्मा स्पंद जो है उसको सदाशिव्दा की स्थिती सुए करते हैं तो उस जम्न से लेगिन वह वो जो सामब सदाशिव की स्थिती है वो उसमें थोड़ा दाक्षिनाच्च दिष्टी से वहां पर जो है उसमें एक वो है तो वो उनका अपना दिष्टी को जैसे भी है कि लेकिन वो सदाशिव का वहां जो स्वरूप है सामब सदाशिव का जो स्वरूप है वो भक्तों के लिए वो परम स्वरूप है उनका कि पार्वती से उनका जो स्वरूप है और पूरा वो परिवार वाला जो स्वरूप है उनका वो उसके अंदर रहता है और उसके मिशे में जैदा मैं अभी नहीं कहता हूँ है और अन्तिन जो है, डॉक्टर रूपी का जी, अपने को अन्म्यूट कर ले, जी, पड़ी गुरुजी को सादर नमन, यह पूछना चाहती हूँ, कि ज्ञान, प्रकाश, या चेकना के विभिनस्तरों की बात, तो आपने अपने व्याख्यान में की है, वो लोक और समाज के विभिनस्तरों के संधर्ब में अतंत सार्थक है, सखीक है, हमें हमारे भी दस्थिर भी करने वारूपी, लेकिन इस ब्रामंड में, अंतरिक्ष में, ऐसी भी जगाएं हैं, उसका व्यापक विस्तार इतना है, जहां पर लोक, देश, समाज नहीं है, तो वहां हम शिव के स्वरूप को कैसे समझेंगे, देखे न, हम शिव को किसी एक स्वरूप से जब बादने का प्रयास करते हैं न, एक हम उसे रूपाईत करने का प्रयास करते हैं, और रूपाईत आकला का रोग जो हैं, वो रूपाईत करते भी हैं, लेकिन इस में हम जब ध जियान करते हैं को जियान दीजिए उस मैंने जो अदक्षिना मुवतिस्तोत्र का शो बताया था नौमा दूरंभान सनलो निलोंबरमहर नाथो इमान शूपुमान उसमें शून्यों की भी कल्पना शेवों ने की है वो बीच में जो स्पेस आता है वो स्पेस में उसका नाम उ मार करते हुए दूसरे तत्व तक पहुंच गया वहां से शून्यों वहां विराट उसके अंदर एक अलग किसम का जगत एक अलग किसम की उसमें मोटे मोटे तोर पर तो उन्होंने एक सो अठारा भूवन के करीब माने लेकन उसके अतिरिक्त भी बहुत बड़ी संख्या भ पर उन खुबनों के अंदर भी ये जो शयमी जो संदर्व है उस्चेवी संदर्व में वहां पर भी जो लोग है उनके अंदर उस रूप में भी शिव प्रतिष्टित है शिव के वल मात्र ने मरत लोग तक जब भूबो तक की तो सीमा नहीं है उन की 27 यसमाद परस्माद विभो उसका जो नतिम चेने की इतल मिंदे तरे स्माथ परस्माद विब हो दिस का चिंटन करते हुए उससे भिन्ह और कुछ नजर ही नहीं आता है जस्मात परस्मात भी हो वो जहां पर जो शून जहां क्योंकि देखो हमारा जो दोनों ही ग्यान के अंदर आगए अभाव क्या है ग्यान मुलक अभाव का भी ग्यान होता है ना आपको तो अभाव भी ग्यानात्मक है भाव भी ग्यानात्मक है तो भाव और अभाव दोनों ही ज्यानात्मक हैं और ज्यानात्मक जो ज्यान है वो ज्यान का मूल चैतन यह है तो जहां कि ऐसी कोई सिती है यह नहीं है जहां पर शिवता का समावेशना आ, जी, ठीक. एक मेरा और प्रश्न है शिव को रूद्र क्यों कहा जाता है रूद्र का रूद्र पद का दरसल में वो प्रयोग है वो वैरिक प्रयोग पहला है तो उसमें जो वैरिक प्रयोग है उसमें एक आर्टिकल में ने लिखा हुआ है रूद्र से साक्षाद कार वो में प्रकाशित भी है तो वहां ये वेद में ही इसका रेफरेंस आता है कि सो अरोदीत उसने रुदन किया तो वो उसने रुदन किया और वो उससे उसका नाम रुद्र पढ़ गया ये स्थूल रूप में बात कहीगी वहां पर तो उसमें लेकर तो वो उसमें अब ये जो निर्वतन करने की पद्धती है लेकिन रुद्र शब्द का जो है वो एक प्रोधीश के रूप में प्रोध के स्वामी जैसे होते हैं तो उसका स्वरूप जो है वो हमें मिलेगा कि वेद के अंदर जो उसका आया इस वो रुद्र जो है वो उसमें एकादश रुद्रा फिर का असंख्याता रुद्रा भूम्यां ये ग्यारा रुद्रुजय हैं मुख्य हैं और फिर ग्यारा क्या तिरिक्त फिर असंख्यात भी कह दिया उसको यह असंख्य रूप में है तो उसमें यह जो रुदन करना है वो रुदन का अभी प्राइस समझने पढ़ेगा कि श्रीवता का यह मैं समझता हूं कि एक कुछ सारी सिंबॉलोजी को एक्स्प्लेंट करना पड़ेगा इसमें रुद्र का स्वरूप स्पष्ट करने के लिए तो यह रुद्रा अधि भूम्याम वह वैदिक मानिताओं के अनुसार रुद्रबन को व्याक्षात करने में थोड़ा सा विस्तार चाहिए और वो उसमें बालक उसमें बालक रूप के अंदर वो रुद्र का स्वरूप कैसे प्रकट हुआ और फिर वो कैसे अग्रसर होता ह वो लंबी चोड़ी कथा बन जाएगी वह वैसे यह भी जानना रुचे कर रहे गया कि रुद्र को लेकर के यग्य तो है लेकिन शिव को लेकर यग्य उस प्रकार नहीं होते रुद्र की यग्य स्विकारता तो है रुद्र का ऐसा है शत्रुद्री यग्य लेकिन शिव कि और ये नहीं सुना नहीं दर्शलिमी क्या है कि वह यग्य के साथ संबंध उसका यह है कि जो अरणी लखडियां है ना वह अरनी लखडियों में बिल्कुल वही प्रक्रिया अपनाई जाती है अब थोड़ा सा स्थ मैं बता देता हूं तुमें कि वह लखडियां अरणी जो तो संघर्षन उनका जो है वो एक प्रकार का रुदन है वो जो शब्द उत्पन होना है ना वो संघर्षन है उस संघर्षन से जो उत्पन होता है वो अगनी उसका नाम रुद्र होता है वो जो अगनी उत्पन हुआ फिर उसको हमें बालक रूप में उसने करंदन किया वो पुष्ट किया फिर वो उसमें अगरसर हो गया फिर वो अगरसर होते होते उसमें वो पूरे कुंड के अंदर अगनी जो है उसमें सब्त जिभा साथ उसमें उसकी जीवें लपलपाने लगी नीली पीली हरी लाल कही तरह कि उसमें सब्त जिभा कहते हैं सब्त लेला है जर्च उसकी लप्टे निकलने लेकिन अब वो युवा हो गया अब उसमें आप जो आउतियां देते हो तो उसको शिव को इसलिए नहीं शिव वो कहें कृष्णा द्वारकेंद योनी भुजगयोपतितनुस्तम्ततक कुंडलीशा है हे शिव वो जो अगनी है वो उपर के और जो क्योंकि भौतिक अगनी है लकडियों से जलने वाला है इसलिए वो जो अगनी है वो अगनी ही एक प्रकार से रुद्र के रूप में प्रकट होता है इसलिए यग्य के अंदर रुद्र का तो संबंध है उसमें क्योंकि वो अगनी जो है रुद्र का भी रूप जो है वो क्र दुर्वासाम उनी जो है क्रोधीश उनका नाम ही क्रोधीश पढ़ गया क्रोध भट्टारिक उनको कहते हैं दुर्वासाक इसलिए वो जो रुद्र जो है वो प्रज्वलित जब हो उठता है तो फिर वो उसमें उस तरह से तो शिब को लेकर के क्योंकि वैदी के देवताओं में रुद्र का ही पहले नाम आता है जी ठीक है इससे पहले कि मैं डॉक्टर सी के जहाजी से निवेदन करूं धन्यवा ग्यापन के लिए प्रोफेसर सरोच जी आप मैंडम कुछ कहना चाहेंगे को टिपनी करना चाहेंगे मैं आप सबको प्रणाम करती हूं और विशेश रूप से अजारे प्रवर्गुक और मैं आहलादित हूं कि महाशिवरात्री को उत्सव रूप में मनाने का जो आपने उपक्रम किया है वह वस्तु तह मेरे मन को पहुत ही आहलादित कर रहा है और हम शिव तत्व को लेकर जिस प्रकार का ये चिंटन आज हमको करने का श्रवन लाब मिला और कितने विभिन रूप हैं शिव को यदि हम साहित्य में देखते हैं संस्कृत साहित्य में तो भी हमारा एक भिन प्रकार से अभिप्रेरणा के रूप में वे हमें दृष्टी गोचर होते हैं और मैं बहुत ही आनंदित होती हूँ जब ये पाती हूँ कि जब महा कवी कालिदास मंगला चरण में पार्वती परमेश्वरों वंदे ऐसा कहते हैं तो वहाँ पर जो टीकाकार मलीनात हैं वे एक बहुत सुंदर उपपत्य देते हैं कि संपूर्ण शब्द ग्यान ये तो पार्वती के अधीन है और संपूर्ण अर्थ ग्यान ये शिव के अधीन है तो ये लोक और लोकोत्तर दोनों को शिव और पार्वती किस प्रकार से साधते हैं और बहुत जो भ्रान्ती है हमारे शोताओं में या अन्या जो प्रजाजन है उनमें एक भ्रान्ती रहती है कि संस्कृत में बहुत अध्यात्म का कोई ऐसा उच्चस्तर है जिसका लोक से संबंध नहीं है परन्तु पार्वती और शिव लोक और लोकोतर दोनों के एक बहुत ही सुन्दर उपलक्षन के रूप में हमें प्राप्त होते हैं ग्रिहस्थाश्रम को जितना सुन्दर शिव ने साधा है अपने पुत्रों के माध्यम से अपनी पत्नी के माध्यम से और पत्नी भी कैसी जो की अपरना हो गई थी जो की अपरना रूप को प्राप्त करके शिव को उन्होंने पाया था तो जितना महान लक्ष है उसके लिए त अनेक पक्ष हो सकते हैं और दामपत्य जीवन का आदर्श हम पार्वती और शिव में देखते हैं और कई बार गी जब उपाए बताए जाते हैं तो आशुतोष जी मुझे बहुत आनन्द आता है और मैं ये बात जो है इसका कीरतन करती हूं कि यदि दामपत्य में कोई है तो उसके अभीष्ट देवता के रूप में पार्वती और शिव की आराधना का विधान हमारे शास्त्र करते हैं इस प्रकार से जब हम महाशिवरात्री पर इस युगल का दामपत्य के आदर्श का जब चिंतन करते हैं तो सभी पर उनकी कृपाद्रिष्टी नित्य ही प चतम लक्षी की ओर अग्रसर होते रहें यही मानव जीवन की सार्थक्ता मुझे प्रतीत होती है मैं भगवान शिव और पार्वती के चर्णों में प्रणाम करते हुई आप सब आचारेओं के चर्णों में प्रणाम करते हुई अपनी बात को टिपणी को यहां समाप्त करत है बाकी तो कहीं न कहीं जो देवताओं के ग्रिहस्थ जो है वो उस तरह से सफल नहीं हो पाए जिस तरह से सफल ग्रिहस्थ शिव पार्वति का हमें दिखाई देता है जी यह बहुत सुंदर एक विशय है इसके और भी कभी विस्ताथ पूरक चर्चा करेंगे तो मैं आमंत् सर्व प्रथम आज सिवरात्री महासिवरात्री का फर्व और उस फर्व के दिन में हम सब को महासिवरात्री के अवसर पर यह कहें कि यह जो आयोजन आप ने किया है और उसके साथ-साथ जो हम यह कहें कि बिभिन्य सास्त्र जितने भी सास्त्र है वह सास्त्र सब एक रूप में समेट कर हमारे परमादर्मिय गुरुजी ने जिस रूप में सिव के बिविज रूप को हम सब के बीच में रखा है बहुत ही सुन्दर और ज्यान संपुर्ण रूप में ब्यापक को लिए हुए हम सब के बीच में वो ज्यान समझ में आया है और जो ज्यान के विविद पक्ष हैं उन पक्षों में कई तरह की चीजें एक विचारधारा दूसरे विचारधारा से मेल कभी खाती है कभी दूसरे रूप में चली जाती है परन्तु गुरू जी ने उन सभी विचारधाराओं को एक साथ में एक मार्ग पर लाकर के हम सब के वीच में बहुत ही सुन्दत और ज्ञानबर्धक संदेश पिया है आशिरबाद दिया है मैं विविद जो कालेज इसके आयोजक है उन सभी आयोजकों की ओर से अपनी ओर से गुरू जी का बहुत बहुत धनेवाद तो छोटा रूप है मैं बहुत बहुत आभारी हूँ हम सब आभारी हैं जिदोंने आज के इस सुख दिन में गुरू जिके वर्टब को साथ साथ इस समारोह में भाग लेने वाले जो बिविन बिद्वान जैसे की आनंद जी हैं रूपिका जी हैं डाक्टर सरोज जी मिनाक्षी जी और बहन राजिंद्रा जी तथा बिविद अन्य कालेज के जितने भी बिद्वान साथी जुड़े हुए हैं उन सब को भी मैं अपनी और से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और साथ साथ बड़े भाई आस्टोस जी का तो मैं सदय अभारी रहूंगा कि मुझे ऐसे अवसर पर जुरने का बार बार अवसर देते हैं इन्हीं सिवकावनाओं के साथ जा साब आस्टोस का अभी प्र इस धन्यवाद के साथ ही आज की यह हम परिचर्चा को यहीं पूर्णता प्रदान करते हैं और फिर दुबारा कभी विशे को और अग्रिसर करेंगे और इन आयामों को ट्रेटोलने का प्रयास करेंगे तो आप सब का पुना आभार सभी का धन्यवाद आप लोग उने फॉ और आपके सटिकेट आजाएंगे और इसी के साथ धन्यवाद करते हुए मैं चाहूंगा कि आप लोग अपनी मीटिंग जो है वो छोड़ सकते हैं डॉक्टर विवेक ची भी जुड़े हुए हैं हिमाचल से हमारे साथ संस्कृत के विद्वान है और साथ ही साथ जो है वो है उनके विशेश सिद्धता है धन्यवाद बहुत बहुत आभार आप सब का फिर मिलेंगे समय के अनुकूल थेंक यू थेंक यू सो मच जालो ओम शानी दिश्वान